ये है In by Micromax brand का नया smartphone 2C ये budget friendly price tag के साथ में आता है इसका exact pricing क्या है वो मैंने जो वीडियो का title है वहाँ पर या फिर जो वीडियो का description है वहाँ पर दिया होगा वैसे हम शूर आप में से काफी लोगों को इसका जो pricing है ये पसंद आया होगा लेकिन इसका जो performance है ये कैसा है और इसके features क्या है जानने के लिए ये जो वीडियो है देखते रहें तो ये है 2C का box pack handset को use करना मैंने अलड़ी शूर कर दिया है amazing color के साथ में आता है और pricing इसका 10,000 रुपे के अंदर है उसके हिसाब से जो look and feel है काफी बढ़िया है चलिए मैं आपको फटावट इसके unboxing करके बताता हूँ वैसे जो key specs है यहां पर mention किया हुआ है यह 3GB, 32GB वाला variant है और handset के अलावा box में SIM tray ejector pin है quick start guide यह screen guard box में दिया हुआ है आम तोर पे ज़्यादा करके जो brands है यह screen guard नहीं देते हैं और यह है silicon case जो handset को protection provide करने वाला है USB to type-C cable और यह 10W का charger box के अंदर दिया हुआ है यह 4G smartphone है और यह triple slots के साथ में आता है एक dedicated micro SD card का आप इसमें use कर सकते हैं इस handset की quality काफे बढ़िया है वसे इसकी जो body है यह polycarbonate material से बनी हुई है और पीछे unique type का texture दिया हुआ है जो कि lighting condition में आपको एक specific pattern देखने को मिलता है और इस भाग में थोड़ा सा अलग shade दिया हुआ है जो की camera का design है उसके साथ में merge होता है काफी impressive design है खास करके क्योंकि यह under 10,000 रुपीज का smartphone है इसमें जो speaker है यह back side पर दिया हुआ है इसमें fingerprint sensor नहीं दिया हुआ है camera का जो module है काफी हद तक अंदर की तरफ है audio jack दिया हुआ है type c port है single microphone है single speaker है यह brown या फिर silver options में available है brown वाला काफी unique दिखता है इसमें android 11 run हो रहा है out of the box interface काफी अच्छा है 3GB RAM है 32GB storage space दिया हुआ है अब यह budget smartphone है तो आपको बढ़िया high end features तो इसमें नहीं मिलने वाला है यह 4G support के साथ में आता है वजन है 198 grams और thickness है 8.63 mm 6.52 इंचिस का display है HD plus resolution के साथ में आता है डिस्प्ले की quality काफी अच्छी है और खास करके अगर आप जादा वीडियो देखते हैं तो उसके लिए यह जो smartphone है काफी अच्छा रहेगा अगें मैं फिर से बताना चाहता हूँ कि यह smartphone आप तब खरी दिये जब आपका जो budget है काफी limited है आप 10,000 रुपी से जादा spend नहीं कर सकते हैं तो budget friendly users के लिए यह अच्छा option है वैसे धूप में यह जो display है visible है इतना कुछ bright नहीं है लेकिन आप easily जो display है से देख पाएंगे readable है इसमें dual camera setup दिया हुआ है rear side पर जिसमें 8 megapixel का primary camera है और एक depth camera दिया हुआ है और front camera 5 megapixel का है यह है camera का interface यहाँ पर photo mode दिया हुआ है अब इसमें zoom in का option नहीं दिया हुआ है pro mode है अगर आपको manual photographic knowledge है तो manual adjustments करके भी आप photos शूट कर पाएंगे portrait mode दिया हुआ है और यहाँ पर परचर है इसे आप change कर सकते हैं panorama option दिया हुआ है आप videos शूट कर सकते हैं यह 1080p videos maximum शूट करता है slow motion का भी option दिया हुआ है और more में आपको यह सारे options मिलते है night mode दिया हुआ है cure code scanner भी यहाँ पर दिया हुआ है filter का option यहाँ पर दिया हुआ है वैसे जो photo mode होता है दूसरे smart phones पर filter का option यहाँ पर दिया होता है लेकिन अलग से more section में जाएंगे तो यहाँ पर filter का option आपको मिलने वाला है यह कुछ samples है जो कि मैंने इसी smart phone से shoot किया हुआ है अगर lighting conditions अच्छा होगा तो आप इस परकार के portrait shots shoot कर पाएंगे काफी बढ़िया आगया है अगर आप pricing consider करें मतलब कि 10,000 रुपे के range में यह जो smart phone है काफी बढ़िया portrait shots shoot करता है और यह देखें यह है एक और portrait shot जो कि मैंने outdoor shoot किया हुआ है तो जैसे कि मैंने कहा lighting condition अगर अच्छा होगा तो आपको बढ़िया shots मिल जाएगा यह जो भी shots आप देख रहे हैं यह मैंने outdoor में shoot किया हुआ है यह है long shot और यहाँ पर मैंने filter option है उसका उप्योग करके shoot किया हुआ है अगें कमाल का shot shoot किया है यह तरह से push pass style colors का उप्योग किया गया है यह कुछ और filters है अगें जो filters है look and feel को काफी हाँ तक change करते हैं इसलिए आप उन्हें use किजिए तो quality इसकी काफी बढ़िया है और यह है मेरा selfie shot selfie भी काफी अच्छा शूट कर लेता है अगें लाइटिंग कंडिशन अच्छा होना चाहिए अब देखिए यह है लो लाइट शॉट यहाँ पर इतना बढ़िया काम नहीं किया है और अगर आप जूम इन करेंगे तो आपको बहुत सारे ग्रेंस रिखने वाले हैं वैसे social networks पर आप इस प्रकार का जो शॉट है से शेर कर सकते हैं तो बैसिकली इसका जो कैमरा क्वल्टी है अवरेज टाइप का है डेलाइट बहुत बढ़िया शूट करता है नाइच शॉट इतने कुछ इंप्रेसिव नहीं है अगर आप यह सोच रहे हैं कि इस प्राइज में आप के प्राइज बढ़िया खेजा हैं इनके साथ में अगर हम आप से तीन या चार साल पहले के जो स्मार्टफोन करें तो जो सस्ते स्मार्टफून होते हैं उन कुछ चीज आपको अच्छी मिल सकती है और कुछ चीज में कॉंपरमाइस किया जा सकता है जैसे कि इसका जो हाडवेर है इसमें युनिसांक टी 610 चिपसेट का उप्योग किया गया है यह एक उक्टा कोर प्रसेसर है लेकिन काफी बढ़िया है बजेट फ्रेंडली किया गया है इसे गेमिंग यूज के लिए ऑप्टिमाइस किया हुआ है और देख सकते हैं कि वाके में जो गेमिंग प्रफॉर्मंस है काफी अच्छा है not bad in fact मैं यहां पर चेक कर लेता हूं कि जो ग्राफिक्स की कॉल्टी है वो क्या सेट किया हुआ है लो एंड मीडियम म कि कम है यह एक अच्छा ऑप्शन है बैटरी परफॉर्मंस आपको काफी अच्छा मिलने वाला है क्योंकि इसमें 5000 इमेज की बैटरी है लेकिन बॉक्स में 10 वाट का चाजर दिया हुआ है और यह जो हैंसे चार्ज करने के लिए आपको तकरीबन टू एंड हाफ आज के आस अच्छा है और अगर आप प्राइजिंग देखें उसके हिसाब से यह हंसे हैं काफी अच्छा है वैसे यह 4G स्मार्टफोन है 5G स्मार्टफोन नहीं है और जब आप यह वीडियो देख रहे होंगे तो आपको जो प्राइजिंग है इसके बारे में जानकारी मिल गया होग तो आपको क्या लगता है यह जो स्मार्टफोन है कैसा है प्राइजिंग के हिसाब से कमेंट्स के मादम से मुझे जरू बताइए इस वीडियो को लाइक जरू कीजिए और देखते रहे हैं